Welcome to unboxing medium guys. आज के वीडियो में रिव्यू करने जा रहा हूँ Lucky Bamboo Plant, वो भी पूरे छः महीने इस्तेमाल करने के बाद। इस वीडियो में सभी इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ में शेयर करने वाला हूँ, जो भी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है इस Lucky Bamboo Plant को कैरी करने के टाइम, क्या चीज़ आपको करनी है, क्या चीज़ आपको नहीं करनी है, सारे इंस्ट्रक्शन मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो में बने रहिए ताकि आपको सभी इन्फॉर्मेशन डिटेल में पता चल सके। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके बाउल की। ये जो ग्लास है ये मैंने ऑर्डर करने के टाइम पे चूज़ किया था, बाकी आपको ये डिफरेंट शेप्स में भी मिल जाते हैं तो आप ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। जब मुझे फर्स्ट टाइम पे ऑर्डर रिसीव हुआ था ऑनलाइन तो कुछ इस तरह से मेरा Lucky Bamboo Plant दिख रहा था। आप देख सकते हैं काफ़ी छोटे साइज़ में था और काफ़ी क्यूट सा दिख रहा था उस टाइम पे। तो इस तरह से मुझे ये ऑर्डर रिसीव हुआ था जब मुझे फर्स्ट टाइम मिला था। नीचे आप देखेंगे रूट में कुछ जेली लगी हुई है जो कंपनी की तरफ से मुझे जेली प्रोवाइड की गई थी। यहाँ पर मैंने उस जेली को जो है इस बाउल के अंदर डाल दिया है। ऑनलाइन जब भी आप ऑर्डर करेंगे तो हो सकता है आपको भी ये जेली रिसीव हो जाए इस बैम्बू प्लांट के साथ में, जो कि मुझे इस पॉलीथीन में मिला था, जो कि मैंने बाद में इसे इस बाउल के अंदर इंसर्ट कर दिया। तो ये तो मेरा फर्स्ट डे का बाम्बू प्लांट का unboxingvideo था, जिसके बाउल के अंदर थोड़ी जेली डालकर फिर थोड़ा सा उसके अंदर वाटर मिलाकर इसके बाद मैं बाम्बू प्लांट को इसके ऊपर सेट कर दिया। अब आगे मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे मेरा छः महीने का जो ये एक्सपीरियंस रहा है इस बाम्बू प्लांट से रिलेटेड, उसमें मुझे क्या चीज़ ध्यान रखनी पड़ी, क्या चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, तो आपको जो भी इंस्ट्रक्शन रहेंगे मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस बैम्बू प्लांट को आपको थोड़ी सी रोशनी में रखना है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। मैं इसे थोड़ा सा बाहर निकाल के आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि इसका जो ये जो टहनियाँ हैं, जो बैम्बू स्टिक्स जो लगी हुई हैं, इसके ऊपर जो है ये रेड कलर का एक रिबन लगा हुआ है, जो कि इसे प्रोटेक्ट करने के लिए सेट किया गया है। इसके अलावा आप देखेंगे यहाँ पर जो है बीच में एक येलो कलर की स्टिक जो है ये पुरानी हो गई है, सड़ गई है, जिसकी वजह से आपका पूरा जो ये बैम्बू प्लांट का पूरा जो सेट है ये पूरा ख़राब हो सकता है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि जब भी आपका ऐसा कुछ बैम्बू प्लांट का कोई भी स्टिक अगर ख़राब हो जाता है, येलो पड़ जाता है, तो उसे तुरंत निकाल फेंकिए, because उसकी वजह से जो है पूरा बाम्बू प्लांट का जो आपका सेटअप है पूरा ख़राब हो जाएगा। और नीचे का रूट भी आप देख लीजिए कि साफ़ सुथरा है या नहीं। आपको हफ्ते में एक बार जो है पानी को क्लीन करना है, साफ़ पानी से आपको इसके अंदर इंसर्ट करना है, ताकि आपका जो बैम्बू प्लांट है वो ज़्यादा समय तक टिक पाए। वाटर का जो भी लेवल है आप अपने हिसाब से मेजर कर सकते हैं। बाकी मैं इसके अंदर वही ढूंढ रहा हूँ कि अगर कोई भी बैम्बू प्लांट के अंदर कोई भी स्टिक अगर सड़ा हुआ दिखे तो उसे तुरंत निकाल लीजिए। तो ये वीडियो बनाने का मकसद एक ही है कि आपको मैं सारे इंस्ट्रक्शन बता सकूँ जब भी आप इस बैम्बू प्लांट को खरीदने का सोच रहे हैं। तो यहाँ पे देखेंगे एक और स्टिक जो है मुझे यहाँ पर काली सी मिली हुई है जो कि सड़ गई है। तो इस तरह से क्या हो जाता है दोस्तों कि ज़्यादा समय तक पानी में रहने की वजह से कभी-कभी कोई जो स्टिक है वो ख़राब हो जाती है, तो इसकी वजह से जो है हमें उसे निकाल फेंकना है। तो इसी तरह से आपको भी ध्यान रखना है कि लंबे समय यूज़ करने के बाद कोई भी स्टिक अगर सड़ जाता है तो उसे तुरंत निकाल फेंकिए, ताकि आपका बाम्बू प्लांट का जो सेटअप है वो ख़राब नहीं हो। तो मैंने दो स्टिक्स यहाँ पे निकाल ली, जिसकी वजह से थोड़ा सा असर मेरे बाम्बू प्लांट के सेटअप पे हुआ है, जिसकी वजह से मुझे इसके रिबन को थोड़ा सा टाइट करना पड़ रहा है because दो स्टिक निकलने के बाद थोड़ा ये लूज़ हो गया है। तो अब ये सेट है यहाँ पर। इस बाम्बू प्लांट के महत्व के बारे में बता दूं दोस्तों तो बहुत सारे लोग इसे लकी मानते हैं, इसी वजह से अपने घरों में रखते हैं। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जो इसको एक शोपीस की तरह रखते हैं, लेकिन ज़्यादातर मैंने जो भी एक्सपीरियंस किया है यूट्यूब के माध्यम से या फिर मेरे आस पड़ोस में जो लोग भी इसे अपने घरों में रखते हैं, वो सिर्फ एक Lucky Bamboo Plant इसीलिए इसका नाम भी दिया गया है ताकि ये घर के अंदर बरकत लाए है। आपको जो भी धन की प्रॉब्लम है, जो भी आपको फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, उस इशू से आपको रिजॉल्व करे। बाकी ये मानने वाली बात है, अगर किसी प्लांट को रखने से एक पॉजिटिव एनर्जी अगर आती है तो ज़रूर रखना चाहिए, ज़रूर ट्राई करना चाहिए, इसमें कोई बुरी बात नहीं है। तो इस बाउल को रोटेट करते ही मुझे एक और स्टिक यहाँ पे दिख रहा है जो कि काला पड़ गया है, जिससे मुझे तुरंत यहाँ से निकालना होगा ताकि मेरा ये सेटअप जो है बाम्बू प्लांट का वो ख़राब ना हो। तो टोटल यहाँ पे आप देखेंगे तीन स्टिक्स जो है मैंने आपके सामने निकाल दी है, जो कि दिखाई भी नहीं पड़ते कभी-कभी। दो स्टिक तो मैंने निकाली, बट ये तीसरा वाला जो है वो दिखाई नहीं दिया, जिसकी वजह से तीन स्टिक निकालने की वजह से जो है मेरा Lucky Bamboo Plant का जो सेटअप है वो थोड़ा सा लूज़ हो गया है, जिसकी वजह से इसके रिबन को अब मुझे टाइट करने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी पड़ेगी, जब भी आप Lucky Bamboo Plant को कैरी कर रहे हैं तो उसको बराबर हफ्ते दर हफ्ते आपको क्लीन करना है, वाटर को साफ कर रखना है अपने Lucky Bamboo Plant को, ताकि आपको ये इशू ना हो। मैंने कभी कभार बीच में मिस कर दिया है दो तीन हफ्ते, because कभी कभी घर से बाहर निकलना पड़ता है तो हमारे पास समय नहीं होता है वाटर को चेंज करने का, बाउल के पानी को चेंज करने का, जिसकी वजह से ये इशू जो है होने लगते हैं। ज़्यादा समय तक एक ही पानी में जो रखने की वजह से जो इसके अंदर सड़न पैदा हो जाती है, जिसकी वजह से ये दिक्कत आ जाती है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि जब भी आप Lucky Bamboo Plant को परचेज़ कर रहे हैं तो हर हफ्ते आप इसका पानी चेंज करें, नहीं तो कुछ इस तरह से आपके भी बाम्बू प्लांट के स्टिक्स खराब होने लगेंगे और धीरे-धीरे आपका पूरा Lucky Bamboo Plant का जो सेटअप है वो डैमेज हो जाएगा। दूसरी बात, इसको आपको प्रॉपर सनलाइट में तो नहीं रखनी है जैसा आप बाकी अपने पौधों को रखते हो, लेकिन हाँ एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि जहाँ भी घर में अगर रोशनी है तो रोशनी वाली जगह पे इसे सेटअप करिए, because ये आपका Lucky Bamboo Plant है। आपके घर में अगर आप इसे इसलिए परचेस कर रहे हैं कि आपके घर में बरकत रहे, तो इसे रोशनी वाली जगह पर ज़रूर सेटअप करिए। ये बहुत सारे लोगों ने मेंशन किया हुआ जो मैं आपको इस वीडियो में शेयर कर रहा हूँ। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखना है कि आपको इसको हर हफ्ते वाटर चेंज करना है। दूसरा, इसको थोड़ा सा रोशनी वाले जगह पे सेटअप करिए और ध्यान रखिए कि कोई भी अगर आपका बाम्बू प्लांट का स्टिक अगर सड़ रहा है, ख़राब हो रहा है, तो उसे तुरंत निकाल दीजिए और उसके बाद में इसे सेटअप कर दीजिए। तो आप देख सकते हैं कि तीन स्टिक्स इस बाउल से निकालने के बाद में मेरा ये सेटअप थोड़ा सा लूज़ हो गया है। तो जब भी आपको कोई सड़ा हुआ स्टिक्स दिखे उसे तुरंत निकाल दीजिए और हफ्ते दर हफ्ते इसका पानी चेंज करते रहिए। बाकी इसे और खूबसूरत दिखाने के लिए इसके अंदर जो छोटे-छोटे जो कलरफुल पत्थर होते हैं वो भी आप डाल सकते हैं, या फिर जेली वगैरह भी ट्राई कर सकते हैं। ऑनलाइन ऑर्डर करने के टाइम पे ये ऑप्शन आपको मिल जाता है।
दोस्तों, हमारा ये चैनल 1000 सब्सक्राइबर मेट करने के काफ़ी करीब है, तो अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, ताकि और भी ऐसी यूज़फुल वीडियोज़ मैं आपके लिए लाता रहूँ।